आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, चलिए प्रश्न देखते हैं। यदि x माइनस सात का वर्ग प्लस y प्लस दस का वर्ग प्लस z माइनस छः का वर्ग बराबर है जीरो के, तो x plus y plus z का मान ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पर हमें दिया गया है कि x माइनस सात के वर्ग y प्लस दस के वर्ग और z माइनस छः के वर्गों का योग, ठीक है, कितना है जीरो। यहाँ एक संबंध समझते हैं। देखिए यदि a, b और c इनके वर्गों का योग जीरो है, ठीक है, यानी कि a का वर्ग प्लस b का वर्ग प्लस c का वर्ग जीरो है, तो हम कह सकते हैं कि a, b और c तीनों जीरो के ही बराबर होंगे, ठीक है, वरना किसी और परिस्थिति में ये संभव नहीं है कि तीन अगर हमारे पास पद हों तो उनके वर्गों का योग शून्य आ जाए, ठीक है। ये तभी संभव है जब a, b और c यानी तीनों ही हमारे जो पद हैं वो जीरो हो, ठीक है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर ये भी तभी संभव है जब हमारे तीनों पद जी, तीनों पद जीरो के बराबर होंगे। और तीन पद हमारे क्या है, पहला पद है x माइनस सात, तो इसको बराबर रख लेते हैं जीरो के। इसी तरह हमारा दूसरा पद है y प्लस दस, तो इसको भी बराबर रख लेते हैं जीरो के, ठीक है। और तीसरा पद है हमारा z प्लस z माइनस छः, तो इसको भी बराबर रख लेते हैं जीरो के, तो z माइनस छः बराबर जीरो। तो यहाँ से x, y और z का मान मिल जाएगा हमें। x का मान हो जाएगा यहाँ सात, y का मान हो जाएगा माइनस दस और z का मान हो जाएगा यहाँ पर छः। और हमसे मान किसका पूछा है इसने, x plus y plus z का, ठीक है। तो x plus y plus z का मतलब सात प्लस माइनस का दस प्लस छः, यानी ये हमारे पास आ जाएगा सात और छः तेरह प्लस माइनस का दस, प्लस और माइनस माइनस होते हैं तो तेरह माइनस दस यानी ये हमारे कितना आ जाएगा तीन। तो x plus y plus z यानी तीनों पदों का योग होगा तीन। अगर हम यहाँ विकल्प देखें तो विकल्पों में पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे विकल्प में से दूसरा विकल्प सही है। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।